essential commodity act पैंसठ साल पुराना है और डिमांड और सप्लाई को मेंटेन करने के लिए सरकार समय समय पर इसमें बदलाव करती रहती है, जिससे कि वो प्राइसेस को काफ़ी हद तक रेगुलेट कर पाते हैं। और इसी वजह से आगे आने वाले समय में यहाँ पर डिमांड और सप्लाई बनी रहे और किसानों को भी सही दाम मिल सके, इसलिए इस बार फिर से सरकार ने एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में थोड़े बदलाव किए हैं। हालांकि पीछे अगर देखा जाए तो सरकार ने बदलाव किए थे और इसमें सैनिटाइजर और मास्क को भी शामिल किया था, जिससे इनके प्राइसेस को कंट्रोल किया जा सके। हाल फिलहाल में अगर बात करें तो पीछे पिछले कुछ समय में इसमें स्टॉक लिमिट को ऐड किया गया था, जिसकी वजह से एसेंशियल कमोडिटीज़ के दाम ना बढ़ सकें। हालांकि पल्सेस के दाम या फिर एडिबल ऑयल, इनके दामों की बढ़ोतरी समय-समय पर देखने को मिलती है और इसी वजह से सरकार इसमें लिमिट बनाती है। और अब सरकार ने यहाँ पर फ़ायदा देने के लिए किसानों को इसके एक्ट में फिर से बदलाव किया है और उम्मीद करता हूँ कि इस एक्ट के बदलाव के बाद किसानों को तो फ़ायदा होगा, लेकिन पिछले जो एक्सपीरियंसेस रहे हैं उसके बेसिस पे कहीं इन्फ्लेशन ना बढ़ जाए, तो सरकार को ये भी ध्यान रखना पड़ेगा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।